Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams T G T, P G T, K V S, N V S, L T में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके साथ प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर सतासी है and polo, water polo, baseball से जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, उन क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा जा रहा है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे एमसीक्यू सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि water polo मैच में गोल पोस्ट की चौड़ाई होती है। तो water polo मैच में गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तीन metre. Option number B correct होगा। जैसे कि दोस्तों, पोलो का अन्य रूप water polo है। जैसे कि पो जो घोड़ों पर बैठकर खेलने के बजाय पानी से भरे तालाब में खेला जाता है, जबकि पोलो में क्या होता है, पोलो में घोड़ों पे बैठकर खेला जाता है। प्रत्येक टीम में चार घुड़सवार होते हैं पोलो में, ठीक है। जबकि water polo में घोड़ों पर बैठकर नहीं खेला जाता है, बल्कि पानी से भरे तालाब में खेला जाता है। ये डिफरेंट है। इस खेल में प्रत्येक टीम में, water polo में प्रत्येक टीम में सात खिलाड़ी होते हैं और छह स्थानापन्न होते हैं। प्रत्येक टीम में सात खिलाड़ी होते हैं, जिसमें से एक गोलकीपर और छह फील्ड खिलाड़ी होते हैं एंड छह स्थानापन्न खिलाड़ी होते हैं, यानी कुल तेरह खिलाड़ी। और प्रत्येक टीम में पूछेगा तो सात खिलाड़ी, ठीक है। एंड गोल पोस्ट की चौड़ाई जो है तीन मीटर होती है water polo में, और गोल पोस्ट की पानी में ऊंचाई जो है वह नब्बे सेंटीमीटर होती है, और गोल की गहराई जो होती है दो दशमलव चार जीरो मीटर होता है, ठीक है। एंड दोस्तों, इसके मैदान की माप क्या होती है? यह फीना के अंतर्गत आता है, जिसमें तैराकी, डाइविंग, water polo, polo आते हैं। जैसे कि दोस्तों, पोलो water polo के मैदान की माप तीस गुणे बीस होता है, तीस गुणे बीस मीटर होता है। जैसे कि हैंडबॉल और water polo के मैदान की माप में कंफ्यूज होते हैं हमेशा। जैसे कि हैंडबॉल की मैदान का माप है चालीस गुणे बीस मीटर, यानी चालीस लंबाई और बीस मीटर चौड़ाई हैंडबॉल की हुआ, एंड water polo की तीस गुणे बीस मीटर, ठीक है।
एंड water polo में पानी की गहराई कितनी होती है दोस्तों? एक दशमलव आठ जीरो मीटर से कम नहीं होना चाहिए। और water polo में पानी का तापमान जो होता है पच्चीस से छब्बीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। और इसके बॉल का भार चार सौ से साढ़े चार सौ ग्राम होता है। एंड गोल रक्षक जो होता है, जो गोलकीपर होता है, उसकी टोपी का रंग लाल होता है और दोनों टीमों के खिलाड़ियों की टोपी का रंग नीला और सफेद रहता है, ठीक है। एंड दोस्तों जो गेंद की परिधि होती है अड़सठ से इकहत्तर सेंटीमीटर होता है। एंड इसमें मैच की अवधि जो होती है आठ आठ मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं और प्रत्येक सेट के बाद दो मिनट का ब्रेक होता है। यह मध्यांतर पांच मिनट का होता है। ये हुआ आपका water polo का मेजरमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैसे कि water polo टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कितने खिलाड़ी होते हैं? सात खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। और कितने स्थानापन्न होते हैं? छह होते हैं। तो कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? तेरह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, water polo खेल में खेल क्षेत्र की लंबाई चौड़ाई कितनी होती है? तो कितनी होती है? तीस गुणे बीस गज, ठीक है, तीस गुणे बीस गज। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस खेल के मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है? तो दोस्तों पोलो के खेल के मैदान सबसे बड़ा होता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जैसे कि दोस्तों दिए गए विकल्प में पोलो खेल के मैदान का आकार सबसे बड़ा होता है। पोलो खेल घास के मैदान पर खेले जाते हैं। किस पे खेला जाता है? ध्यान से सुनिएगा, पोलो घास के मैदान पर खेला जाता है जिसकी लंबाई अधिकतम दो सौ पचहत्तर मीटर एंड न्यूनतम एक सौ अस्सी मीटर होती है और चौड़ाई अधिकतम दो सौ तीस मीटर एंड न्यूनतम एक सौ छियालीस मीटर होती है। यानी इसमें प्रत्येक चार घुड़सवार खिलाड़ी होते हैं। पोलो में प्रत्येक टीम के चार घुड़सवार खिलाड़ी होते हैं। पोल के पोलो के गोल पोस्ट की जो चौड़ाई होती है वो आठ गज होती है एंड ऊंचाई जो होती है गोल स्तंभ की वो दस फीट होती है। ध्यान से सुनिएगा, चौड़ाई आठ गज, ऊंचाई दस फीट, ठीक है। एंड पोलो मैच की अवधि जो है छप्पन मिनट की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चूकर और मलेट शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो चूकर और मलेट शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है दोस्तों? पोलो में होता है। किसमें होता है? पोलो में चूकर और मलेट शब्द का प्रयोग होता है। जैसे कि चूकर और मलेट का पोलो में खे, खेल में प्रयोग होता है। चूकर जो होता है इस खेल की अवधि के खंडों को प्रदर्शित करता है। चूकर शब्द पोलो में किसका प्रदर्शन करता प्रदर्शित करता है?
खेल की अवधि के खंडों को प्रदर्शित करता है चूकर शब्द, जबकि जो मलेट शब्द है वो पोलो स्टिक को कहते हैं। ठीक है, मलेट शब्द किसको कहते हैं? पोलो के स्टिक को। दोस्तों जैसे कि अन्य पोलो की शब्दावलियां हैं, जैसे कि चूकर हो गया, मलेट हो गया, helmet, hattrick cap, bunker, hook, chukka, eagle shot, Irish rail, interval, galloping, ride off आदि। एंड दोस्तों दो तीन ऐसे हैं जिसमें हमेशा कंफ्यूजन होता है, जैसे कि क्यू किससे संबंधित है, कैडी किससे संबंधित है, टी ऑफ किससे संबंधित है, चूकर मलेट किससे संबंधित है। तो दोस्तों जैसे कि क्यू शब्द जो होता है वो बिलियर्ड से संबंधित है, और बिलियर्ड्स बॉल को जो ढकेला जाता है जिससे उस छड़ी को ही, स्टिक को ही क्यू बोला जाता है। जबकि कैडी शब्द जो होता है वो गोल्फ से संबंधित है, एंड टी ऑफ शब्द जो होता है वो गोल्फ से संबंधित है, और चूकर और मलेट शब्द जो है वो पोलो से संबंधित है। ये तीनों में आप कंफ्यूज होते हैं हमेशा। ठीक है, एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि baseball किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जैसा कि आप सबको पता है baseball कहाँ का राष्ट्रीय खेल है? संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। एंड इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल कौन है दोस्तों? क्रिकेट है। ठीक है, अब फ्रांस का राष्ट्रीय खेल क्या है? football है। ठीक है, नेक्स्ट है baseball की प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो दोस्तों baseball के प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं। ठीक है, प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं baseball में? नौ खिलाड़ी होते हैं। एंड प्रत्येक मैच में नौ इनिंग्स यानी पारी होते हैं। एंड दोस्तों baseball से संबंधित शब्दावली शब्दावली है जैसे कि base, catcher, diamond, short stop, fielder, striker, hitter, infield, pitch, pitch plate, home run, sacrifice, strike zone, play, fence pound, line आदि। एंड दोस्तों जैसे कि baseball में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक टीम में। ठीक है, प्रत्येक टीम में baseball में नौ खिलाड़ी होते हैं, स्थानापन्न छह होते हैं, कुल खिलाड़ी पंद्रह होते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये था आपका छोटा सा वीडियो जो वेरी इंपॉर्टेंट था। ये सभी क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट हो सकता है आने वाले एग्जाम्स में, जिसमें से मैंने एक्सप्लेन किया है, जिसमें से एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी बन सकते हैं। तो इसमें polo, water polo और baseball से संबंधित क्वेश्चंस रखे गए थे। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।